दोस्तों, ये जो फूल आप देख रहे हैं, ये गजानिया के फूल हैं और जो ये gazaniaplant है, ये मात्र छः इंच के प्लास्टिक के गमले में लगा हुआ है और आप देख सकते हैं इतने छोटे से गमले में कितने सारे इसमें फूल खिले हुए हैं। बहुत सारे इसमें जो फूल हैं वो टाइम टू टाइम खिल के जो है मुरझा के ख़त्म भी हो रहे हैं और साथ ही इसमें ढेरों नई कलियां भी बहुत सारी आई हुई हैं। गजानिया जो है उसको एक बार अगर आप अपने garden में लगा लेते हैं तो ये प्लांट आपका छः से सात महीने तक बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते रहता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको गजानिया के कंप्लीट केयर के बारे में बताऊंगी और इससे ज़्यादा फ्लावरिंग पाने के लिए इसमें आपको कौन-कौन से khaad वगैरह देने चाहिए, इसकी प्रॉपर केयर कैसे करनी चाहिए और कैसे आप अभी भी जो है इसके नर्सरी से इसका पौधा ला के ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, उनको ट्रांसप्लांट करने के लिए आपको मिट्टी कैसी बनानी है, उन सभी के बारे में मैं आपको डिटेल में जानकारी दूंगी। दोस्तों, गजानिया जो है वो विंटर में और स्प्रिंग में इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है, साथ ही समर में भी ये प्लांट बहुत अच्छे से चलता है और इसमें ढेरों फूल खिलते हैं। तो ये प्लांट जैसे एक बार आप लगाते हो तो छः से सात महीने तक इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। जैसे ये प्लांट मैंने विंटर में लगाया था, सारे प्लांट जो आप देख रहे हो इन सभी को मैंने विंटर में लगाया हुआ है और सभी में आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो गजानिया के प्लांट में विंटर में भी फ्लावरिंग होती है, इसमें स्प्रिंग में भी फ्लावरिंग होती है और गर्मियों में भी इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। जैसे ये प्लांट अभी अप्रैल से मई मिड तक बहुत अच्छे तक फ्लावरिंग करेगा। उसके बाद मई एंड से आप और जून तक आप इसको पार्शियल शेड में रख लें, मतलब हल्की धूप जहाँ पे आती हो वैसी जगह रखें, तो ये उस टाइम भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता रहेगा। दोस्तों, गजानिया जो है बहुत हद तक सनफ्लावर यानी सूरजमुखी के टाइप दिखता है, लेकिन उससे मतलब सनफ्लावर से ये काफ़ी साइज़ में छोटा होता है, बट इसके बहुत सारे जो लक्षण हैं वो सनफ्लावर की तरह ही हैं। जैसे ही धूप निकलती है दिन की, इसके जो फूल हैं वो बहुत अच्छे से खिलना स्टार्ट हो जाते हैं और जैसे जैसे शाम होते जाती है यानी धूप ये कम होते जाती है, इसके जो फूल हैं वो बंद होना स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे आप अभी देखो तीन, लगभग तीन साढ़े तीन बजे का समय हो रहा है, तो आप देखो बहुत ज़्यादा जो फूल हैं वो अब बंद होना स्टार्ट हो रहे हैं। लेकिन फिर जब नेक्स्ट डे धूप निकलती है तो फिर से इसके जो Flower हैं वो खिल आते हैं। तो एक बार जब इसके फूल खिलते हैं तो काफ़ी दिनों दिनों तक ये फूल बने रहते हैं। और दोस्तों, ऐसे तो इसको बीज से भी बहुत ही आसानी से लगाकर ग्रो किया जा सकता है, लेकिन बीज लगाने का जो समय अभी थोड़ा निकल गया है, तो आप अभी चाहें तो इसके जो पौधे हैं वो नर्सरी से लाकर बहुत ही आसानी से लगाकर ग्रो कर सकते हैं। और अभी अगर आप इसके पौधे लाएंगे तो पूरे समर ये आपके garden में अच्छी फ्लावरिंग करता रहेगा। तो जैसे आप देख सकते हो, मैंने इसके जो पौधे तैयार करे थे वो अब रेडी है ट्रांसप्लांट करने के लिए, तो अभी मैं इसको जो है ट्रांसप्लांट करूँगी। तो दोस्तों, अगर आप भी जो है नर्सरी से छोटा पौधा ला रहे हैं तो उसको ट्रांसप्लांट करने के लिए आप इसके लिए अच्छी मिट्टी बनाएं। जितनी अच्छी आप इसकी मिट्टी बनाएंगे उसमें उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग होगी।
तो इसकी मिट्टी बनाने के लिए आप 50 परसेंट जो है नॉर्मल garden सॉइल ले लें, तीस परसेंट उसमें सड़ी हुई gobarkikhaad या वर्मी कंपोस्ट या किचन वेस्ट कंपोस्ट मिला लें। पत्तों की जो खाद होती है उसको भी मिला सकते हैं, इससे जो है मिट्टी हल्की रहेगी और पानी भी उसमें जो है ज़्यादा देर तक रुकेगा। पत्तों की जो खाद होती है उसमें पानी बहुत देर तक रुकता है, तो गर्मी के लिए इसमें जो है मिट्टी ज़्यादा इसकी सूखेगी नहीं अगर पत्तों की खाद आप मिला लेंगे तो। और ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट आप इसमें कोकोपिट या फिर सैंड मिला लें। जैसे गर्मी में अभी अगर आप पौधा लगा रहे हैं तो कोकोपिट मिलाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। और दोस्तों इसका जो पौधा आप जब ट्रांसप्लांट करते हैं तो बहुत ही सावधानी से करें, जड़ों को ज़्यादा हिलाएं नहीं। और इस बात का ध्यान रखें कि ये जो क्राउन पार्ट है जहाँ से पत्ते निकले हैं उसको आपको मिट्टी के अंदर ज़्यादा नहीं दबाना है, नहीं तो आपका पौधा जो है सड़ के या फिर गल के ख़राब हो जाएगा। ज़्यादातर लोग यही गलती करते हैं कि इस क्राउन पार्ट को मिट्टी के अंदर दबा देते हैं, जिससे पौधे में फंगस लग के पौधा जो है ख़राब हो जाता है। तो इस बात का आप ध्यान रखें, क्राउन पार्ट को ऊपर रखते हुए आप इसमें लगाएं। और साथ ही यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसमें वर्मी कंपोस्ट मिलाया है ताकि पौधे को न्यूट्रिशन मिल सके। क्योंकि मैं organic तरीके से ग्रो करती हूँ तो मैं थोड़ा जो है कॉम्पोस्ट वगैरह का ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ ताकि पौधे में कोई भी न्यूट्रिशन की कमी ना रहे। आप अगर केमिकल यूज़ करते हैं तो आप पौधे लगाते टाइम थोड़े चार पांच दाने डीएपी के मिट्टी में डाल सकते हैं, उससे जो है पौधा पौधे की जड़ें अच्छी रहेंगी। या फिर organic में आप जो सरसों की खली होती है पौधे लगाते टाइम उसको आधा चम्मच बस मिट्टी में मिला दें, तो जब तक प्लांट थोड़ा बड़ा होगा तब तक आपको इसमें और भी कोई न्यूट्रिशन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मतलब 20 से 25 दिन तक अगर आप इसमें अभी कोई न्यूट्रिशन नहीं भी डालेंगे तो प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। और प्लांट लगाने के बाद आपको इसमें अच्छे से वाटरिंग कर देनी है। तो अगर आप मिट्टी अच्छी और वेल ड्रेन्ड बनाते हो तो जैसे आप देखो पानी जितना भी आप डालोगे बहुत हद तक पानी जो है ये मिट्टी आपका सोख लेगा। तो गर्मियों में अगर स्पेशली आप इस तरीके से मिट्टी बनाकर पौधा लगाते हो तो आपका जो प्लांट है और प्लांट की मिट्टी है वो जल्दी सूखेगी नहीं। तो छोटे पौधे अगर आप लाते हो तो उसको कैसे लगाना है उसके बारे में तो मैंने बता दिया। अब बात करते हैं कि जो बड़े प्लांट्स हैं उसमें ज़्यादा फ्लावरिंग पाने के लिए आपको कौन-कौन से खाद वगैरह देने चाहिए। तो दोस्तों मात्र देखो आप छः इंच के गमले में लगा हुआ है, फिर भी कितना ज़्यादा घना पौधा है और कितने सारे फूल खिले हुए हैं। और सभी प्लांट में आप देख रहे हो ढेरों फूल खिले हुए हैं और बहुत सारी कलियां जो है सभी प्लांट्स में नई नई आ रही हैं। आप देखो इसमें दो फ्लावर्स ऑलरेडी खिले हुए हैं और एक दो मुरझा भी गए हैं खिल के, और बाकी आप देखो तीन चार जो है नई कलियां इसमें आ रही हैं। तो नॉन स्टॉप मेरे प्लांट में फ्लावरिंग होते रहती है।
अब दोस्तों इसे ज़्यादा फ्लावरिंग पाने के लिए आपको इसकी जो है सबसे पहले हर पंद्रह दिन में मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर करते रहनी है। इससे जो है ऑक्सीजन बहुत आसानी से प्लांट की जड़ों तक पहुंचेगा और आपका जो पौधा है वो बहुत स्वस्थ बना रहता है और इसमें जो है बीमारियों वगैरह का भी, जैसे फंगस वगैरह का भी जो अटैक है वो बहुत कम होता है। तो बहुत गहरी गुड़ाई नहीं करनी है, एकदम हल्की गुड़ाई करनी है। और नेक्स्ट जो है इसमें फ्लावरिंग की संख्या को बढ़ाने के लिए आपको यूज़ करना है seaweedextract. Seaweedextract आप दानेदार फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप इसका जो लिक्विड आता है उसका भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो seaweedextract को आपको ज़्यादा नहीं, जैसे ये मेरा थोड़ा चौड़ा कंटेनर है, इसमें दो प्लांट लगे हुए हैं, तो इसमें मैं एक चम्मच seaweedextract डाल रही हूँ। छोटा कंटेनर है तो उसमें आप आधा चम्मच seaweedextract डालें। seaweedextract जो है वो बहुत स्लो रिलीज fertilizer होता है, तो ये धीरे धीरे आपके प्लांट को जो न्यूट्रिशन है यानी जो भी माइक्रो न्यूट्रिएंट है वो पहुँचाता रहेगा। नेक्स्ट आपको इसमें डालना है एक से दो मुट्ठी सड़ी हुई gobarkikhaad. तो gobarkikhaad से इसको नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम मिलता रहेगा और seaweedextract जो आपने यूज़ किया है उससे इसमें सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट इसको मिलते रहेंगे, जिससे आपका जो प्लांट है वो बहुत अच्छे से ग्रो होगा और उसमें जो है फ्लावरिंग की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। और खाद डालने के बाद खाद को आपको अच्छे से जो है मिट्टी में मिक्स कर देना है। seaweedextract दोस्तों आपको महीने में एक बार यूज़ करना है और ये gobarkikhaad आप हर पंद्रह दिन में एक बार इस्तेमाल करें। तो दोस्तों ये तो हो गई खाद की बात। अब इसकी पानी की रिक्वायरमेंट की बात करें तो बहुत ज़्यादा इसमें पानी देने की ज़रूरत नहीं है, मतलब प्रॉपर आपको मिट्टी में नमी बनाए रखनी है। बात करें इसकी सनलाइट रिक्वायरमेंट की तो आप इसको सर्दियों से लेके अप्रैल तक तो फुल सनलाइट में रख के ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद आप ज़्यादा जब गर्मी बढ़ जाती है तब आप इसको थोड़ा पार्शियल शेड में रखें। और दोस्तों आप इसको छोटे से छोटे गमले जैसे पाँच से छः इंच के गमले में भी लगाकर ग्रो कर सकते हैं, या फिर आप सात से आठ इंच के गमले में भी इसको लगा सकते हैं, या अगर आप चौड़े कंटेनर में लगा रहे हैं तो उसमें आप एक से ज़्यादा प्लांट भी लगाकर ग्रो कर सकते हैं। और इसके आपको ढेर सारे कलर्स भी मिल जाते हैं, जैसे आपने देखा कि मेरे ही garden में मेरे पास दो तीन तरह के कलर्स हैं इसके। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, और आज की ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो please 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 like share and subscribe my channel. अंत में बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।